दोस्तों, Tech iTi में आपका स्वागत है। आज हम फर्स्ट ईयर इलेक्ट्रीशियन थ्योरी का चैप्टर नंबर आठ बता रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, पर डे हम एक वीडियो आईटीआई थ्योरी से डाल रहे हैं, जो कि आज हम इलेक्ट्रीशियन थ्योरी का डाल रहे हैं, जो कि चैप्टर नंबर आठ है। चैप्टर नंबर सात तक पहले ही हम बता चुके हैं, ये बुक का है। चैप्टर नंबर सात तक जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो बता चुके हैं, आज आठ का। और इसको लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जा करके सबका लिंक दिया हुआ है चैप्टर वाइज, आप जा करके आराम से देख सकते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन है। तो चलिए आज हम चैप्टर आठ को चलते हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकॉन दबा दें। क्या है संबंध व्यवसाय थ्योरी यानी fitter, allied trade theory fitter, देख लीजिए क्या दिया हुआ है। पहला, विभिन्न कल पुर्जों को संयोज कर उन्हें मशीन के रूप में देने वाला कारीगर ही क्या कहलाता है? फीटर कहलाता है, यानी चैप्टर ही फीटर है। नेक्स्ट है दो नंबर क्वेश्चन, दस्ती औजार को किन वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो इसको सभी में कर सकते हैं, खोलने और बांधने के औजार में भी, कतरन औजार और मापक औजार में भी, चिन्ह औजार में भी। नेक्स्ट है तीन, निम्न में से खोलने बांधने वाले औजार कौन है? तो ये सभी औजार है। स्नाइपर जिसको वाइस में कर सकते हैं, हथौड़ा, रिंच भी बोलते हैं, रिंच है, प्लास, पेचकस, ये सभी हैं। नेक्स्ट चार, पेचकस का आकार इसके खाली स्थान की लंबाई से निर्धारित किया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर सी सैंक और ब्लेड। नेक्स्ट चलते हैं पाँच नंबर क्वेश्चन, विभिन्न प्रकार के खांचे युक्त शीर्ष वाले पेंचों को खोलने तथा कसने वाले औजार को हम क्या कहते हैं? तो इसको ऑप्शन नंबर सी कहते हैं पेचकस। छः, पेचकस निम्न आकार के आमतौर पर होते हैं, कितना से कितना इंच के होते हैं? ये बी नंबर ऑप्शन दो इंच से लेकर के अठारह इंच के बीच तक होते हैं। सात, निम्न में पेचकस के प्रकार कौन सा है? कौन कौन सा पेचकस होता है? तो मानक पेचकस होता है, ऑफसेट पेचकस होता है, फिलिप्स पेचकस होता है, ये सभी पेचकस आता है। नेक्स्ट चलते हैं आठ नंबर, निम्न में से पेचकस के प्रकार कौन से हैं? तो ऑप्शन नंबर डी होगा, सभी हो जाएगा इसमें, घड़ी साज पेचकस, रेंचिस रेंचिट पेचकस, कारपेंटर पेचकस। नौ, यह एक दस्ती औजार है जिसका प्रयोग चोट मारकर वस्तुओं को मोड़ने, सीधा करने, रिवेटिंग करने में किया जाता है। यह कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी हथौड़ा। नेक्स्ट चलते हैं दस नंबर, हथौड़ा किस धातु से बनाया जाता है? तो हथौड़ा ऑप्शन नंबर ए बनाया जाता है, कार्बन स्टील या जिसको कास्ट स्टील कहते हैं। ग्यारह, हथौड़ा का विवरण उसकी खाली स्थान से व्यक्त किया जाता है, तो ये ऑप्शन नंबर बी है, पिन की आकृति तथा उसके भार से। नेक्स्ट चलते हैं बारह नंबर क्वेश्चन, भार के आधार पर कितने वजन तक हथौड़े बनाए जाते हैं? तो ऑप्शन नंबर ए 125 ग्राम से एक, डेढ़ किलो के ग्राम तक। तेरह, पिन की आकृति के हथौड़ा पर हथौड़ा के प्रकार, यानी पिन के हथेली पर कौन कौन सा आकार होता है? एक होता है बॉल पिन हैमर, दूसरा होता है क्रॉस पिन हैमर, तीसरा होता है स्ट्रेट पिन हैमर। ये तीन प्रकार का हैमर होता है, यानी हथौड़ा होता है। चौदह, कार्य विशेष के आधार पर हथौड़ा निम्नलिखित में से कौन सा प्रकार है? तो ये सभी प्रकार है। Slam hammer, mallet, mallet, soft hammer, double face hammer, claw hammer. Next चलते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन। यह एक छोटा दस्ती औजार है जिसका प्रयोग छोटे कार्यखंड इत्यादि को पकड़ने, तारों को मोड़ने और काटने के लिए किया जाता है। कौन सा? बी नंबर ऑप्शन प्लायर। सोलह, प्लायर किस धातु के बनाए जाते हैं? तो B number option carbon steel के। सत्रह, कार्य के अनुसार प्लायर के प्रकार कौन सा है? तो सभी सा होता है, ये कॉम्बिनेशन प्लायर भी होता है, लॉन्ग नोज प्लायर होता है, वर्कर विकर्णी प्लायर होता है। नेक्स्ट चलते हैं अठारह नंबर, ये प्लायर जो दिया हुआ है इसको हम किस नाम से, ऐसा क्वेश्चन आएगा, ऑप्शन रहेगा, तो इसको बोलते हैं option number C combination plier. Next चलते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन। यह उत्तोलक के सिद्धांत पर कार्य करने वाला एक दस्ती औजार है जिसका प्रयोग नट बोल्ट कसने और खोलने के लिए किया जाता है। उसको क्या नाम दिया गया है? बी नंबर ऑप्शन है स्नाइपर। बीस, स्नाइपर किस धातु के बनाए जाते हैं? तो ये बनाया जाता है ड्रॉप फोज स्टील का भी, कार्बन स्टील का भी और वेनेडियम स्टील का भी। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, स्पैनर के आकार इसके आकार खाली स्थान से निर्धारित किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए मुंह। बाईस, निम्नलिखित में से स्नैपर के प्रकार कौन से हैं? एकल सिरा स्नैपर भी है, दोहरा सिरा स्नैपर भी है और कॉम्बिनेशन स्पैनर, तीनों होता है। नेक्स्ट चलते हैं तेईस नंबर, निम्न में से स्पैनर के प्रकार कौन से हैं? तो ये इसमें भी सभी है, रिंग स्पैनर एवं सॉफ्ट स्पैनर, एडजस्टेबल स्पैनर और बॉक्स स्पैनर एवं एलन स्पैनर। नेक्स्ट चलते हैं चौबीस नंबर, बड़े आकार के नट बोल्ट पाइप और पाइप फिटिंग कसने और खोलने वाला हैंड टूल क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है ऑप्शन नंबर सी रिंच। पच्चीस, रिंच सामान्यतः किस धातु से बनाए जाते हैं? तो ये बनाए जाते हैं option number B cast steel. छब्बीस, निम्न में रिंच के प्रकार कौन से हैं? तो ये है ए में पाइप रिंच, दो में स्ट्रैप रिंच, सी में चैन रिंच, ये सब है। नेक्स्ट चलते हैं, देख लीजिए ये फिगर को पहचानना है कि किस चीज़ का ये फिगर है। तो ये पाइप रिंच का है, पाइप रिंच ऐसे भी आप देखे होंगे, जो आज जो भी काम होता है पाइप को कसने के लिए इस पाइप रिंच का यूज होता है। नेक्स्ट चलते हैं, किसी कार्यखंड पर ड्रिलिंग, फाइलिंग, टैपिंग इत्यादि क्रिया करने के लिए उसे मजबूती से जकड़ने के लिए जिस युक्ति का प्रयोग करते हैं उसे हम किस नाम से जानते हैं? तो उसको बी नंबर बॉक। उनतीस, बॉक के बॉडी कास्ट आयरन से तथा जबरों के ब्लेड खाली स्थान से बनाए जाते हैं, सी है कार्बन स्टील। अगला है तीस नंबर, बांक के आकार कैसे व्यक्त किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए जबरे की लंबाई से।
नेक्स्ट है इकतीस नंबर, बौक के प्रकार कौन कौन से हैं? तो बेंच बौक, मशीन बौक एवं पिन बौक, सी पाइप बौक या लॉन्ग बौक। नेक्स्ट चलते हैं बत्तीस नंबर क्वेश्चन, ये जो फिगर दिया हुआ है ये किस चीज़ का है? तो यह ऑप्शन नंबर बी मशीन बौक का फिगर दिया हुआ है। नेक्स्ट चलते हैं तैंतीस नंबर, वह हस्त औजार जो कार्यखंडों को घीसने, खुरचने और काटने इत्यादि के लिए प्रयोग किया जाता है उसको ए नंबर ऑप्शन कहते हैं कर्तन औजार। चौंतीस, कर्तन औजार का निर्माण कठोर धातु से किया जाता है, जैसे carbon steel, high carbon steel और हाई स्पीड स्टील, सी है मिश्र स्टील। नेक्स्ट चलते हैं पैंतीस नंबर, कर्तन कार्य में मुख्य निम्नलिखित औजार का प्रयोग किया जाता है। ए रेती और स्क्रैपर, बी ड्रिल, हाई छी जेनी छेनी और हेक्सा। तो ये सभी का प्रयोग किया जाता है किसमें? कर्तन यानी काटने के लिए। नेक्स्ट में ये फिगर दिया हुआ है, इसको बताना है कि ये किस चीज़ का है। तो ये रेती का फिगर है, देख लीजिए यहाँ पे है, यहाँ पे डिजाइन नहीं बना हुआ, ये फेस है, ईगल है, सब पॉइंट दिया हुआ है, ये रेती का फिगर है। तो रेतियों का वर्गीकरण किसके आधार पर हम करते हैं? वर्गीकरण यानी बांटते हैं, तो लंबाई के आधार पर करते हैं, आकृति के आधार पर करते हैं, ग्रेड के आधार पर तथा कट के आधार पर भी करते हैं। नेक्स्ट चलते हैं अड़तीस नंबर क्वेश्चन, यह सभी प्रकार के धात्विक और अधात्विक कार्यखंडों की कटाई व खुरचने के लिए प्रयोग किया जाने वाला हस्त औजार है, तो इसको बोलते हैं छेनी। उनचालीस, छेनी किस सिद्धांत पर आधारित होती है? तो ए नंबर होता है फच्चर वेज। चालीस, छेनी किस धातु की बनाई जाती है? तो ये दो प्रकार से बनाया जाता है, कार्बन स्टील का और क्रोम वेनेडियम स्टील का। नेक्स्ट चलते हैं इकतालीस नंबर क्वेश्चन, छेनी के प्रकार कौन कौन सा है? तो दो प्रकार है, गर्म छेनी और ठंडी छेनी। बयालीस, आकृति के आधार पर छेनी के प्रकार का होता है? तो सभी है चपटी छेनी, गोल नोक छेनी, आरी कट छेनी, डायमंड पॉइंट छेनी, पार्श्व कट छेनी और हाफ राउंड छेनी। अब देखिए ये छेनी दिया गया, इस फिगर को बताना है कि ये कौन सा छेनी है। देख लीजिए ये फिगर ऑलरेडी दिया हुआ है, तो ये है नीचे देख लीजिए, इसको बोलते हैं हम डायमंड पॉइंट छेनी। कौन सा छेनी बोलते हैं? डायमंड पॉइंट छेनी। नेक्स्ट चलते हैं चौवालीस नंबर क्वेश्चन, रेतने के पश्चात कार्यखंड की सतह को समतल बनाने के लिए प्रयुक्त औजार कौन सा है? यह है बी नंबर स्क्रैपर। पैंतालीस, निम्न में से स्क्रैपर के प्रकार बताएं, कौन कौन सा? तो चैप्टा स्क्रैपर, तीन कोण स्क्रैपर एवं डबल हैंड स्क्रैपर, सी अर्धगोलीय स्क्रैपर। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट है छियालीस नंबर, धातुओं एवं अन्य कठोर पदार्थों को काटने और हस्त औजार जिसमें ब्लेड प्रयुक्त होता है उसको हम बोलते हैं सी नंबर ऑप्शन हेक्सा। नेक्स्ट चलते हैं सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, देख लीजिए फिगर दिया हुआ है, फिगर को बताना है किसका है, तो ये हेक्सा ब्लेड का है। देख लीजिए यहाँ पर हेक्सा ब्लेड लगा हुआ है और ये इसका हैंडल है, तो ऐसे ही है, इसी का है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट चलते हैं अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, यह एक ऐसा कर्तन औजार है जिसे मशीन में कसकर धात्विक और अधात्विक में छिद्र करते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी ड्रिल। उनचास, ड्रिल किस धातु के बनाए जाते हैं? तो A high carbon speed, high speed steel, B मिश्र स्टील, सी दोनों, यानी दोनों हाई कार्बन स्टील और मिश्र स्टील।
नेक्स्ट चलते हैं पचास नंबर क्वेश्चन, ड्रिल मुख्यतः निम्न प्रकार के होते हैं, तो कौन कौन होता है? सभी प्रकार के, चपटी ड्रिल, सीधी और समांतर shank twist drill, B taper shank twist drill, C counter sink drill और कॉम्बिनेशन सभी होते हैं। नेक्स्ट चलते हैं इक्यावन नंबर क्वेश्चन, धात्विक कार्यखंडों में आंतरिक चूड़ियां काटने वाला हस्त औजार क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है ऑप्शन नंबर बी टैप। बावन, टैप के सेट में कौन से टैप होते हैं? तो ये सभी होता है, taper tap, plug tap, bottom tap. Next है तिरपन नंबर क्वेश्चन, कार्य करने के अनुसार टैप के कौन सा प्रकार हैं? हैंड टैप, एक्सटेंशन टैप, या तो फिर B master tap, machine screw tap, C band shank tap, spinal fluted tap. Next है चौवन नंबर क्वेश्चन, धात्विक कार्यखंडों में बाह्य चूड़ियां काटने वाला हस्त औजार क्या कहलाता है? तो ऑप्शन नंबर सी डाई कहलाता है। नेक्स्ट है पचपन नंबर, डाई के द्वारा सामान्यतः कितने मिलीमीटर व्यास तक पाइप या छड़ पर चूड़ियां काटी जा सकती है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी सौ एम एम। नेक्स्ट चलते हैं, डाइयाँ निम्न प्रकार की होती है, कौन कौन सा होता है? सभी है, ठोस डाई, गोलीय विभक्त die, pipe die, adjustable die, उसके बाद सी है प्लेट डाई, सभी प्रकार का होता है। अब देख लीजिए ये डाई का ही फिगर दिया गया है, तो आपको पहचानना है, बताना है कि ये कौन सा डाई है। तो ये है ऑप्शन नंबर ए एडजस्टेबल, क्योंकि इसको हम आप घटा बढ़ा सकते हैं इसके साइज को यहाँ पर से, ये एडजस्टेबल डाई है। नेक्स्ट है अंठावन नंबर क्वेश्चन, एक कर्तन के औजार जो टैप जैसा होता है, इसमें चूड़ियों के स्थान पर कर्तन, धार और फ्लुएंट बने होते हैं, इसको बोलते हैं हम reamer, option number C. Next है उनसठ नंबर, निम्न में से रीमर के प्रकार कौन कौन सा है? तो ये सभी हैं, हस्त reamer, machine reamer, cell reamer, adjustable reamer, उसके बाद एक्सपेंशन रीमर और टैप रीमर। नेक्स्ट चलते हैं साठ नंबर क्वेश्चन, वह औजार या युक्ति जिसके द्वारा किसी कार्यखंड पर विभिन्न संक्रियाओं के निष्पादन हेतु चिन्ह लगाने का काम होता है, उसको बोलते हैं ऑप्शन नंबर बी चिन्ह औजार। इकसठ, चिन्ह कार्य में निम्नलिखित में से औजार साधन प्रयोग किए जाते हैं, जिसको बोलते हैं mark table, surface table, angle plate, sorry marking table, surface plate, angle plate, ये सभी होता है। बासठ नंबर क्वेश्चन, यह स्टील की पत्ती होती है जिसके एक किनारे पर इंच और दूसरे किनारे पर सेंटीमीटर चिन्ह अंकित होता है, जिसको बोलते हैं ऑप्शन नंबर ए पैमाना। तिरसठ, यह लगभग डिवाइडर जैसा ही होता है, इसका प्रयोग किसी कार्यखंड में लंबाई इत्यादि को नापने में बड़े पैमाने पर पढ़ने के लिए किया जाता है, तो यह है कैलिपर। चौंसठ, किसी मापक यंत्र द्वारा मापी जा सकने वाली न्यूनतम माप ही उस यंत्र की क्या कहलाती है? तो ए नंबर ऑप्शन अल्पमतांक। पैंसठ, यह नट बोल्ट सिद्धांत पर आधारित यंत्र है जो अधिक सूक्ष्मता से नाप सकता है, इसका अल्पतांक 0.01 mm होता है, तो ऑप्शन नंबर बी ये होता है माइक्रोमीटर।
नेक्स्ट चलते हैं छियासठ नंबर, निम्न में से माइक्रोमीटर के प्रकार कौन से हैं? इनसाइड माइक्रोमीटर, वर्नियर माइक्रोमीटर और सी में हब माइक्रोमीटर एवं डिजिटल माइक्रोमीटर सभी हैं। अब है सड़सठ नंबर क्वेश्चन, यह कार्यखंडों का कोण नापने वाला यंत्र है जिसमें स्क्वायर हेड, सेंटर हेड और प्रोटेक्टर हेड नाम भाग दिया गया, इसको नाम है option number B combination set. अड़सठ, जिस मशीन द्वारा किसी कार्यखंड को स्पिंडल अक्ष स्पिंडल अक्ष पर घुमाते हुए रेखीय गति करते हुए कर्तन औजार से उसे प्रयुक्त आकृति में प्रदान किया जाता है, वह मशीन कौन सा है? तो वह है B number option lathe machine. Next है उनहत्तर, यह एक जांच करने या तुल, तुलना करने वाली युक्ति है, इसका प्रयोग पुर्जों के उपयुक्त माप जांच करने के लिए किया जाता है, उसको बोलते हैं हम गेज, सी नंबर ऑप्शन। सत्तर, ऐसा तत्व जो सामान्यतः तापमान यानी पारे को छोड़कर ठोस हो, काटने पर चमके, भारी हो, विद्युत और उष्मा का सुचालक हो, क्या कहलाता है? उसको हम बी नंबर ऑप्शन धातु बोलते हैं। तो दोस्तों ये थे टोटल सत्तर क्वेश्चन, जो कि चैप्टर नंबर आठ से तो टोटल सत्तर क्वेश्चन बने हैं, जिसको टोटल ऑब्जेक्टिव हम बता रहे हैं। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और अपने दोस्तों को शेयर करें। जय।